जी ट्वेंटी मय नजर आएगी राजधानी दिल्ली। इन 20 स्थानों पर लगाए जाएंगे संबंधित देशों के झंडे। राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली में दो दिन तक चलने वाले जी ट्वेंटी सम्मेलन को लेकर तैयारी जोरों पर है। शिखर सम्मेलन में भाग लेने के लिए 29 देशों के राष्ट्राध्यक्ष हिस्सा लेने आ रहे हैं। इस दौरान दिल्ली में आईजीआई एयरपोर्ट, राजघाट, मुख्य कार्यक्रम स्थल प्रगति मैदान समेत 20 जगहों इस समूह के देशों के झंडे लगाए जाएंगे। इन जगहों पर लगेंगे झंडे। आगंतुकों को एयरपोर्ट पर उतरने से लेकर उनके होटलों और प्रगति मैदान तक हर तरफ जी ट्वेंटी मय नजर आएगा। इन जी ट्वेंटी समूह के सभी देशों के झंडे लगने से अंतर्राष्ट्रीय कार्यक्रम में सभी सदस्य देश खुद को जुड़ा हुआ अनुभव करेंगे। आईजीआई व पालम टेक्निकल एयरपोर्ट और छावनी क्षेत्र में 11 जगहों पर इन देशों के झंडे एक साथ लगाए जाएंगे। वहीं मुख्य कार्यक्रम स्थल प्रगति मैदान के आसपास तीन जगहों पर इसी तरह से झंडे लगेंगे। इन झंडों को लगाने के लिए पोल गाड़ने और झंडे लगाने का काम शुरू कर दिया गया है। इसी क्रम में ये झंडे राजधानी के प्रमुख स्थलों और एयरपोर्ट से प्रगति मैदान आने वाले रूट पर जगह-जगह लगाए जाएंगे। इसमें प्रमुख रूप से राजघाट और अक्षरधाम भी शामिल है। 29 देशों के राष्ट्राध्यक्षों को किया गया आमंत्रित। उल्लेखनीय है कि भारत पहली बार जी ट्वेंटी की अध्यक्षता कर रहा है और इस सम्मेलन में भाग लेने के लिए जी ट्वेंटी के सदस्य व आमंत्रित सदस्य मिलाकर कुल 29 देशों के राष्ट्राध्यक्षों को बुलाया गया है। बैठक में अन्य अंतर्राष्ट्रीय संगठन भी शामिल होंगे। मेहमानों के स्वागत के लिए पिछले एक माह से दिल्ली को चमकाने में तमाम विभाग के कर्मी सड़कों पर काम कर रहे हैं। इसके अंतर्गत दिल्ली में करीब 60 सड़कों पर सुंदरीकरण का काम अंतिम चरण में है। इन जगहों पर लगेंगे विभिन्न देशों के झंडे। आईजीआई एयरपोर्ट पर टी थ्री टर्मिनल पर, पालम टेक्निकल एरिया में पंप हाउस के पास, हनुमान मंदिर के सामने, पालम एयरपोर्ट के सामने तीन स्थानों पर, यहीं पर लाल बत्ती के पास, कैंट क्षेत्र में थियम्मा मार्ग से सटे परेड रोड मोड़ पर, परेड रोड अंडरपास से पहले, इसी रोड पर खैबेर लाइंस में, प्रताप द्वार के पास, धौला कुआं के पास, हैदराबाद हाउस के पास, इंडिया गेट और चिल्ड्रन पार्क के पास, प्रगति मैदान सुरंग से पहले, प्रगति मैदान गेट नंबर पाँच व छः, राजघाट के नज़दीक Indira Gandhi stadium bus stand के पास, राजघाट पर, अक्षरधाम के पास विभिन्न देशों के झंडे लगेंगे।